आई ये अन्बोक्सिंग देख लेते हैं आउजा कंपनी के PA400DS एम्प्लिफायर का ये एक छोटा से एम्प्लिफायर है इसके MRP को 4460 रुपए दी गई है अभी शायद रेट उपर निचे हो सकते है मेरा स्परानेट बॉक्स है ये छोटा से एम्प्लिफायर है जो कि आप गा हो गया लोए का रैक है सबसे पहले तो निकल ये कुछ डंडी दिये लोए का और डड़ बोल्ट है और फ्यूज भी दिये यूजर मैनुवल के साथ ये जार रिमोट दिया गया है ये पन्याटा देता हूं फटा फट से हो गया लग बड़क है ये ये लोए का रैक दिया उपर लगाने के लिए उल्टा है जिदा कर लेतों कुछ आशा दिखता है आप टोटल दो मैक लगा सकते है एक आउक से लगा सकते है पैंड्रैव चला सकते है दो टोन साहरें चला सकते हैं या तो यूस्बी या तो अक्स ऐसा स्विच दिया है और पीछे कॉमन चार कॉमन सौवल्ट और बैटरी कनेक्शन के लिए दिया गया है ये फट आफट से वायरिंग कर लेता हूं इसका क्योंकि मेरे पास सौवल्ट आले चुंगे हैं इसलिए मैं उसी का वायरिंग करूं कॉम्प्लेट ये माउंट ट्रेक करने का दिया गया है इधर पर नटबूल जिस्टिक लिए था अब हम चला के देख जलते हैं इसको कि कैसे वा जा रही है इसमें दो टोन है साइरन का अभी हम पहला दून रहे हैं सुन रहे हैं उसके बाद दूसरा सुनेंगे यह अनुप बटन दिया गया है है अब यह दूसरा फैरल है इसमें यूएजबी कनेक्शन भी दिया गया है तो मैं आपको यूएजबी करेक्ट करके बचला के दिखा दूँगा कि इसमें से कैसे हो जा रही है यूएजबी का और हो गया तो चलिए शुरू करते हैं अब मैं इसमें माइक करेक्ट करके आप कुछ अलागा है कि माइक में कैसी हो जाती है तो चलिए शुरू करते हैं अब यह माइक टेस्ट कर रहे है आउजा के पीए 400 टीए सम्पलिफायर में हावाद बहुत अच्छा हावाद अच्छा हावाद बाई